बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम शर्ट के chalks का ये design बनाएंगे shattle lace और सेंटर लेस के साथ। तो सबसे पहले हम शर्ट के chalks की मेजरमेंट करेंगे। ये हिप्स की फ़िटिंग का निशान है और यहाँ से हम शर्ट के chalks की मेजरमेंट करना स्टार्ट करेंगे। जो शर्ट के chalks की लेंथ वो है एटीन या अठारह इंच, लेकिन हम थोड़ा सा इसके लिए एक्स्ट्रा फैब्रिक कटिंग करेंगे। अब हम तीन स्ट्रिप्स कटिंग करेंगे, ठीक है। हमने स्ट्रिप्स कटिंग कर, कर लिया। ये जो फर्स्ट वाला फैब्रिक है इसकी बैक साइड पे पेपर पेस्टिंग कर दिया और इस फैब्रिक के बैक साइड पे भी पेपर पेस्टिंग कर दी है। जो सेंटर में फैब्रिक है वो बिल्कुल प्लेन है, उसके साथ हमने पेपर पेस्टिंग नहीं की। इस फैब्रिक की जो लेंथ है वो है 22 इंच, 22 इंच लेंथ है इस फैब्रिक की। ये हमने शर्ट के चौक से थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की जो वीट है वो है थ्री इंच, तीन इंच इसकी चौड़ाई है। और इस जो सेंटर में फैब्रिक है इसकी वीट 2.5 इंच है। लेंथ सेम है इन तीनों फैब्रिक की। और जो लास्ट में थर्ड वाला फैब्रिक है हमारे पास, इस जिसकी बैक साइड पे हमने पेपर पेस्टिंग की है, इसकी जो वेट है वन, वन पॉइंट फाइव इंच है, ठीक है। ये हमने प्लेन ब्लैक फैब्रिक लिया है और इसकी जो वेट है वो है 1.5 इंच। इसकी बैक साइड पे भी हमने पेपर पेस्टिंग कर दी है। अब ये हमारे पास सेंटर लेस है और ये हमारे पास shattle lace है। तो इन, इन लेसेस के साथ हम शर्ट के chalks का design बनाएंगे। इन दोनों को अब हम सेपरेट कर देंगे। और ये जो हमारे पास स्ट्रिप्स है इनके किनारों को इस तरह से फोल्ड करते हुए हम प्रेस करेंगे। पहले इस साइड से करें, फिर सेकंड दूसरी साइड से करेंगे। दूसरे किनारे से करने के बाद फिर से हम डबल फोल्ड कर देंगे। डबल फोल्ड करने के बाद इसे अगेन हम प्रेस करेंगे। प्रेस होने के बाद, डबल फोल्ड होने के बाद इसकी जो वीट है वो है 1 इंच, एक इंच वीट है। और इसके सेंटर में इसकी जो ओपन साइड है स्ट्रिप्स की, इसके सेंटर में इस तरह से हम किनारे वाली साइड पे सेंटर लेस रखते हुए स्टिच कर लेंगे। हमने स्टिच कर ली है सेंटर लेस। ये हमारे पास फैब्रिक है थर्ड वाला, जिसके साथ हमने पेपर पेस्टिंग की थी। अब जो shattle lace का दूसरा किनारा है वो इस तरह से इस फैब्रिक की किनारे वाली साइड पर रखते हुए हम बिल्कुल स्ट्रेट इसे स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद हम इन्हें अच्छे से प्रेस कर लेंगे। पहले पानी से वेट करेंगे और फिर हम इन्हें प्रेस कर लेंगे। इन्हें प्रेस करने के बाद हम फैब्रिक लेंगे जो बिल्कुल प्लेन फैब्रिक था, ये हमने प्रेस कर लिया इन्हें। जो सेकंड वाला हम हमारा फैब्रिक था 2.5 इंच का, इस फैब्रिक को अब हम स्टिच करेंगे। इस तरह से हम gum salai के साथ स्टिच करेंगे। इस फैब्रिक को इस स्ट्रिप्स के नीचे वाली साइड पर रखते हुए इस तरह से हम इसी सिलाई के ऊपर दोबारा से सिलाई लगा लेंगे। दोबारा से इसी स्टिचिंग के ऊपर दोबारा से स्टिच कर लेंगे। अगर आप नए तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो भी लाइक और शेयर कीजिएगा। तो इस तरह से ये हम हमने इन्हें स्टिच कर लिए। अब जो प्लेन फैब्रिक था उसे हम बाहर वाली साइड पे इस तरह से रख देंगे और जो ये फैब्रिक है हमारे पास, इस फैब्रिक के ऊपर इस तरह से हम लेस लेंगे, shattle lace, ठीक है। shattle lace को फिर हम इस तरह से रखते हुए इस साइड पर रखते हुए स्टिच कर लेंगे।
ठीक है, ये फैब्रिक हम बाहर की तरफ ही रहने देंगे, जो प्लेन फैब्रिक है वो बाहर वाली साइड पर ही रहेगा। तो इस तरह से हम बिल्कुल shattle lace को स्ट्रेट स्टिच कर लेंगे। ये हमने स्टिच कर ली है। अब जो बाहर वाला फैब्रिक था प्लेन, इसे हम इस तरह से, ये बैक साइड है, इसे सीधी साइड पे इस तरह से टर्न करेंगे। इसे इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए इस तरह से हम प्रेस कर लेंगे। ठीक है, अब हम इसे इस तरह से ये फोल्ड करते हुए हमने प्रेस कर लिया इसे। अब हम स्लिट लेंगे, ये इसकी बैक साइड है, ये इसकी सीधी साइड है। अब जो इस स्लिट की जो विड्थ है रेडी होने के बाद वो है पौने दो इंच। ठीक है, इस तरह से हम मेजरमेंट करने के बाद स्लिट की, तो इस तरह से हम chalks के अंदर वाली साइड पर इस तरह से हम मार्किंग कर देंगे। फिर यहाँ पर इस तरह से हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये पूरे हम कंप्लीट दामन तक लाइन ड्रॉ करेंगे, मार्किंग भी हम दामन तक ही करेंगे। ठीक है, हमने इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर ली। फिर इस लाइन के अंदर भी एक हम इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे हाफ इंच के मार्जिन से। तो इस तरह से हमने एक डबल लाइन ड्रॉ कर ली है। अब हिप्स की फिटिंग से लेकर इस लाइन तक, सेकंड लाइन तक इस तरह से हम तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ठीक है, और इतनी वीट, एक इंच वीट रखते हुए इस तरह से हम डाउन लाइन ड्रॉ करेंगे। और फिर इस लाइन की नीचे वाली साइड पर इस तरह से हाफ इंच के मार्जिन से हम एक और लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और जो हमने बिल्कुल सेंटर में लाइन ड्रॉ की है, जो सेकंड वाली लाइनें हमने ड्रॉ की हैं, उन्हें हम कटिंग करेंगे। जो हमने स्ट्रिप्स की वीट के मुताबिक हमने लाइन ड्रॉ की थी उन्हें हमने कटिंग नहीं करना। ठीक है, जो हमने हाफ इंच मार्जिन से लाइन ड्रॉ की है तिरछी और स्ट्रेट, उन्हें हम इस कटिंग करने के बाद इस तरह से सेंटर में यहाँ कट लगा देंगे। और फिर हम इसी जहाँ तक हमने कट्स लगाया वहाँ तक हम इस फैब्रिक को फोल्ड करते हुए प्रेस कर लेंगे। ये हमने कट सिर्फ वहीं तक लगाया जो हमने निशान लगाया था स्लिट की विड्थ का। तो इस तरह से हम शर्ट के chalks के फ्रंट साइड के दोनों जो फैब्रिक हैं, chalks के फैब्रिक हैं, उन्हें इस तरह से प्रेस कर लेंगे। ये हमने प्रेस कर लिया इसे। अब ये हमारे पास स्ट्रिप्स है, तो इस स्ट्रिप्स को इस तरह से रखते हुए हम बिल्कुल स्ट्रेट स्टिच कर लेंगे। ठीक है, अब हम इन्हें स्टिच करेंगे। अब हम शर्ट के chalks को इस तरह से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। पहले शर्ट के दामन वाली साइड से इस तरह से हम स्ट्रेट स्टिच करेंगे इसे। आप नए तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत मेहनत से हम वीडियो बनाते हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। बिल्कुल स्ट्रेट स्टिच करने के बाद इस तरह से हम इसे टर्न करेंगे और फिर तिरछा हम इसे स्टिच कर लेंगे। ठीक है, दूसरी साइड वाले chalks को हम इस साइड से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, ये हम शर्ट के chalks के ऊपर वाली साइड से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे, जो शर्ट के दूसरी, दूसरी साइड वाला chalks है।
अब इस तरह से शर्ट की जो फिटिंग वाली साइड है उस साइड से हम स्टिच करेंगे। जो ये, ये हम हिप्स की फिटिंग तक इन्हें स्टिच करेंगे। इस तरह से हम यहाँ तक इसे स्टिच कर लेंगे। अब शर्ट के चौक्स की बैक साइड वाला जो फैब्रिक है या इस साइड पर हम हेमिंग कर लेंगे, तरपाई कर लेंगे, ठीक है। इस तरह जो हमने फैब्रिक कटिंग किया शर्ट के चौक्स का वो भी gum salai के साथ स्टिच हो जाएगा। तो इस तरह से ये हमने chalks को स्टिच कर लिए, ठीक है। और दामन वाली शर्ट के दामन वाली साइड पे इस तरह से हमने लेस को स्टिच कर लिया और शर्ट की जो बैक साइड वाले जो chalks और दामन उनके साथ हमने पाइपिंग कर ली है। अगर मैंने ये chalks का design शर्ट की फ्रंट साइड पर बनाया तो आप दोनों साइड पर भी शर्ट की बैक और फ्रंट साइड पर भी बना सकते हैं। जहाँ भी अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।